हेलो एवरीवन, आज है सैटरडे और नाइन्थ जनवरी है और हमारे यहाँ कल रात से लाइट नहीं है। इलेक्ट्रिसिटी कट ऑफ है पूरा हमारे एरिया में और कल रात से ही बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। तो जो बड़ा सा फॉल्ट आया है इलेक्ट्रिसिटी का वो ठीक भी नहीं हो पाया है। हमारी सिर्फ अब इस समय एक लाइट जल रही है और बाकी मेरे पूरे घर में अंधेरा है और इन्वर्टर भी हमारा ख़त्म हो चुका है। इन्वर्टर में भी बैटरी एकदम लो है और हम बिल्कुल तैयारी करके बैठे हैं, कैंडल वैंडल लेके बैठे हैं कि जैसे लाइट जैसे लाइट बंद हो जाएगी तो कैंडल जलते रहेंगे। तो हमने एक छोटा सा अरेंजमेंट किया है, हमने जो है ये ग्लासेस लिए हैं कांच वाले और इसके अंदर हमने यहाँ पर फॉइल पेपर लगा लिया है ऐसे, जिससे कि जब हम इसमें कैंडल रख देंगे ना तो अगर वैक्स गिरेगा तो उससे ग्लास ख़राब नहीं होंगे। तो ये छोटा सा अरेंजमेंट हमने करके रखा हुआ है।
DIY बना लो मेरे को।
और <laughs> तो बहुत सारे कैंडल्स हमने ला के रख लिए हैं और पूरा अरेंजमेंट कर रखा है कि भैया पता नहीं कब लाइट आएगी। और मेरा प्लान है फ्रेंच फ्राइज़ बनाने का, तो देखते हैं अंधेरे में मैं कैसे फ्रेंच फ्राइज़ बनाती हूँ।
No, please not.
ठीक है, तो मैं थोड़ा सा अरेंजमेंट करके आती हूँ किचन में और उसके बाद फिर मैं आपसे मिलती हूँ। वाह, लाइट आ गई है गाइस।
हम अभी vlog हम अभी vlog शूट कर हम हम अभी vlog शूट कर रहे थे कि हम कि लाइट नहीं है।
तो मैं कर रही थी शूट कि मैं आपको दिखा देती हूँ कि मेरे पूरे घर में अंधेरा है और अचानक लाइट आ गई।
हाँ कि हाँ अरे मैं बोल रही हूँ यार how we spend Saturday night without electricity हम कर रहे थे शूट और इलेक्ट्रिसिटी आ गई।
फेस नहीं दिख रहा तेरा।
हमने हमने पहले प्लान बनाया था कि हमने वो बनाना है कि how we spend Saturday night हम कुछ पेंटिंग वेंटिंग करने नहीं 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 विद लाइट हम पेंटिंग वगैरह करने वाले थे तो वो तो वो लाइट चली गई तो वो प्लान कैंसिल हो गया।
लाइट जला विदाउट लाइट। हाँ हाँ, नीचे नीचे होके बोल।
अब हमने प्लान बनाया कि हम विदाउट इलेक्ट्रिसिटी वाला बनाएंगे तो वो लाइट आ गई। तो हमारे सारे प्लान्स जो है ये लाइट कैंसिल कर रही है। हमारा फर्स्ट प्लान कैंसिल हो गया, हमारा सेकंड प्लान कैंसिल हो गया। अब देखते हैं हम क्या कर रहे हैं। मतलब पूरी रात अब पूरी शाम टीवी देखेगा बिकॉज उसने ट्वेंटी आवर्स से टीवी नहीं देखा है guys. That's such a depressing news. I mean आप सोच रहे हैं कैसे कोई रह कैसे सकता है ट्वेंटी आवर्स टीवी देखे बिना।
तो मैं आ गई हूँ किचन में फ्रेंच फ्राइज़ बनाने और लाइट तो आई गई है अब, तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। और ये जो नए वाले आलू होते हैं ना, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है, तो इनको बहुत ही ज़रूरी है रगड़ रगड़ के वॉश करना और उसके बाद हम इनको छील लेंगे। तो इनका छिलका बहुत पतला होता है, इसलिए मैं पीलर का ये साइड वाला जो पोर्शन है ना, इसको यूज़ करते हुए इनका छिलका उतार लेती हूँ। तो बहुत ही आसानी से खुरच खुरच के पतला छिलका निकल जाता है। ये देखिए, सारे आलू को मैंने ऐसे ही छील लिया है और छीलने के बाद बारी आती है इनको कट करने की। तो आलू को फ्रेंच फ्राइज़ में कट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ शेफ़्स नाइफ़, और शेफ़ नाइफ़ यूज़ करना मैंने अभी रिसेंटली ही सीखा है और यकीन मानिए बहुत आसान है शेफ़ नाइफ़ से काटना, बहुत ही जल्दी काम हो जाता है। लेकिन हाँ, हमें थोड़ा सा केयरफुल रहना है और थोड़ी सी प्रैक्टिस की हमें ज़रूरत है।
तो शेफ़ नाइफ़ यूज़ करने के बाद मुझे फूड प्रोसेसर, चॉपर, ये सब चीज़ें बिल्कुल बेकार लगने लगी और ये एक ऐसा टूल मुझे लगा जिससे आपके बहुत सारे काम हो सकते हैं। और देखिए French Fries कितने बढ़िया कटे हैं, है ना, बहुत अच्छी शेप आई है। और इन सबको हम पानी में डिप करके रख देंगे।
और
तो इन सारे French Fries को हम पानी में अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे। कम से कम दो बार वॉश करना है, जिससे कि एक्स्ट्रा स्टार्च जो है आलू के अंदर वो पानी में निकल जाएगा और हमारे फ्राइज़ जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो वॉश करने के बाद हम इन्हें एक छलनी में निकाल कर रख लेंगे, जिससे कि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए और French Fries हमारे ड्राई हो जाएँ। मंत्र, मम्मी के साथ काम कराओगे?
यस।
ओके, ये लो। अब क्या करना है, देखो ये French Fries है ना, ये जो French Fries है ना, इनको इस टॉवल पे फैलाना है, ठीक है।
हाँ। ओके।
चलो ऐसे फैलाओ। तो French Fries के ऊपर हमें मैदा और कॉर्नफ्लावर की एक कोटिंग करनी है, लेकिन उससे पहले हम इनका सारा एक्स्ट्रा पानी सोक कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर इनको एक टॉवल पर फैला रही हूँ, जिससे कि जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए, क्योंकि अगर आलू बहुत ज़्यादा गीले होंगे तो कोटिंग जो है वो ठीक से कोट नहीं होगी, ठीक है। और मंत्र मेरी इसमें मदद कर रहा है। हो गया बेटा?
हाँ मम्मा।
और French Fries हमारे ड्राई हो गए हैं। अब हम इनको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे, जिससे कि हम आगे का प्रोसेस कर सकें। बेटा मंत्र, इनको ना बोल में डाल दो।
Okay.
And Mantra, tell me what is potato?
Um,
Potato is a stem. और वो ज़मीन के ऊपर उगता है कि नीचे उगता है?
अंडर।
ज़मीन के अंदर उगता है, आपने देखा है?
Um, नो, पर मुझे पता है।
अच्छा ये लो, चलो आगे कराओगे मम्मी के साथ काम?
यस।
अब हम इसकी कोटिंग रेडी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लावर। अगर आप चम्मच से मेज़र करते हैं तो आप चार बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर ले सकते हैं। और इसको हम छान के French Fries के ऊपर डाल लेंगे। छानने से क्या होगा, कोई भी लम्प होगा तो वो निकल जाएगा, प्लस अच्छी तरीके से स्प्रिंकल भी हो जाएगा French Fries के ऊपर। ये है वन फोर्थ कप मैदा और इसको भी हम छान के French Fries के ऊपर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों ही चीज़ें थोड़ा एक्स्ट्रा क्वांटिटी में यूज़ की हैं, जिससे कि जब कोटिंग अच्छे से हो जाएगी तो बाकी का नीचे रह जाएगा, जो एक्स्ट्रा है वो हम बाद में हटा सकते हैं। आधा बड़ा चम्मच नमक इसमें मैं डाल रही हूँ। और सब चीज़ों को डालने के बाद हम बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, जिससे कि एक पतली लेयर इन सब चीज़ों की आलू के ऊपर चढ़ जाए। तो अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम। मैं फ्राइज़ को एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ, जिससे कि कोटिंग जो है वो एकदम इवनली चढ़े और सारे French Fries पर चढ़ जाए और जो भी एक्स्ट्रा मैदा या कॉर्नफ्लोर रह गया है ना वो नीचे रह जाएगा। अच्छा, इसको हल्का सा गीला करने के लिए मैं इसमें एक बड़ा चम्मच विनेगर डाल रही हूँ, वाइट वाला जो सिंथेटिक विनेगर होता है वो डाल दिया है मैंने। और फिर हम एक बार और अच्छी तरीके से मिला लेंगे।
और ये देखिए, मंत्र ने अपनी हाइट को एडजस्ट करने के लिए क्या अरेंजमेंट किया हुआ है। मूढ़ी रख के ये उसके ऊपर खड़ा होता है मेरे साथ काम करने के लिए। तो इसको बहुत ज़्यादा पसंद है किचन में मेरे साथ काम करना। बच्चों को अपने साथ घर के कामों में इन्वॉल्व करना एक बहुत ही अच्छा तरीका है बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने का। और मैं फ्रेंच फ्राइज़ को डाल रही हूँ यहाँ पर हल्के गरम तेल में। बहुत ज़्यादा गरम तेल में हमें इनको नहीं डालना है। बहुत धीरे से बेटा, बहुत धीरे से डालना। हाँ
वो नीचे जा भी रहा है।
हाँ जा रहा है। तो मैं आपको बता रही थी कि हल्के गरम तेल में हमें फ्रेंच फ्राइज़ को डालना है। हल्के गरम से मतलब है कि बहुत ही कम गरम भी नहीं और बहुत तेज़ गरम भी नहीं, मतलब मीडियम हॉट तेल में हमें फ्रेंच फ्राइज़ को डालना है। क्योंकि अगर आप इनको बहुत ही कम गरम तेल में डालेंगे तो फ्रेंच फ्राइज़ के अंदर तेल भर जाएगा, और अगर आप बहुत तेज़ गरम में डालेंगे तो ऊपर की जो कोटिंग है वो सिक के निकल जाएगी और अंदर से आलू कच्चे रह जाएंगे। तो इनको हमें गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेना है। तो फ्रेंच फ्राइज़ का फर्स्ट बैच बनके तैयार है और एक बैच को बनने में लगभग 10 मिनट का टाइम लगता है। अब आप इन पर अपने मनपसंद कोई भी मसाला स्प्रिंकल करके इनको खा सकते हैं। बच्चे यहाँ पर पेरी पेरी मसाला डाल रहे हैं।
खाना है।
तो फ्रेंच फ्राइज़ का सेकंड बैच भी हमारा बनके तैयार है और बहुत ही अच्छे फ्रेंच फ्राइज़ बने हैं। तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये आपको कैसे लगे। और फ्रेंच फ्राइज़ एंजॉय करते करते हम लोग खेलेंगे चाइनीज़ चेकर, और ये हमारा फेवरेट टाइम पास है, फेवरेट गेम है। और मंत्र और मैं इसको बहुत ज़्यादा खेलते हैं और मंत्र इसमें बहुत ही एक्सपर्ट हो गया है, अक्सर मुझे हरा देता है चाइनीज़ चेकर में। देखिए यहाँ पे ट्रायंगल बन गया उल्टा।
उल्टा था
ये देखो
उल्टा नहीं बनाना मम्मा, सीधा बनाना होता है। मम्मी सीधी।
गाइस देखो मैंने क्या बना दिया यहाँ की जगह यहाँ।
थारा भाई मंत्रा, थारा भाई मंत्रा आज हारेगा।
दो चाल में मंत्र जीतने वाले हैं। ये देखो गाइस मंत्र जीत गए हैं। मंत्र ने मुझे बहुत बुरी तरह हरा दिया है।
आता था आपकी चाल मैंने यूज करी थी तो मुझे लगता था कि मैं जीत जाऊंगा। आपकी चाल से हारता हूँ था मैं।
आज जीत गए तुम?
हाँ, क्योंकि मैं क्योंकि मैं नानू से सीख के आया था ये चाल।
नानू से सीख के आए थे?
हाँ, शुरू वा, शुरू वाले ही सीखे और उससे मैं जीत गया। आपकी शुरू वाले से मुझे दो गोटे चलनी पड़ती थी, फिर चाल मिलती थी मेरी।
ओके।
और अब मैं नानू की से एक गोटी चलो चाल बनाओ।
मम्मी पूजा करके आती है फिर करेंगे कुछ, ठीक है?
आपने कहा, आपने प्रॉमिस करा था कि पेंटिंग करोगे।
ठीक है, मैं पूजा करके आती हूँ फिर पेंटिंग करेंगे। ओके चलो।
ओके।
तो मैं पूजा करके आती हूँ शाम की, उसके बाद फिर हम करेंगे पेंटिंग।
गाइस आप भी चैनल चेकर खेलते हो तो फिर कमेंट में लिखना और उसके नीचे लिख देना टेक्नो आर्मी।
<laughs> मंत्र बताओ क्या करोगे?
काम मैं कुछ डॉट से बनाऊंगा।
डॉट से क्या बनाओगे पता है तुम्हें? चलो तो शुरू करें,
बस मैंने बस मैंने जैसे तैसे सोच लिया।
शुरू करें तो।
हाँ,
मंत्र तुमने क्या क्या तैयारी करी है वो दिखा दो।
तो मेरे पास एक ये है टूल, डॉट टूल।
डॉट टूल,
ये मैंने पिंक कलर लिया है। इस ब्रश से मैं कलर को निकालूंगा एंड इस लॉग पे मैं बनाने वाला हूँ अपनी आर्ट।
ओके चलो तो शुरू करें बोर्ड पे। ओके चलो देखते हैं। ये तुम कर रहे हो mandala art.
This is mandala.
Yes,
और क्या बनाऊँ? ट्रीज बना दूँ यहाँ पे।
जो आपका दिल करे
ए, मैंने सोच लिया कि अब मैं क्या बनाऊंगा।
बनाओ।
ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगा।
मम्मी बनाए ट्री की आउटलाइन?
नो नो, मैं ऐसे ही बना रहा। और डोंट, और मुझे ऐसे चेक मत करना कि ये कैसा बना रहा है।
डोंट जज हिम। हाँ,
Yes please.
Very good Mantra. Wow, Mantra is looking very nice.
Thank you mama so much.
Did you enjoy this?
Yes, very very very.
Mama, should Mama write a quote in it? Some text?
Yes.
Okay, I'll write with marker.
इसे भी थोड़ा सजाने का मन कर रहा है।
Tulip देख, मंत्र ने एक ड्राइंग करी है और बिना, बिना किसी प्लान के करी है, रैंडमली और
Okay. Okay.
वन टू,
free hand without drawing. दिखा, Without drawing it with pencil.
Without what? Oh, okay. Sky. OMG. What is this? Okay.
He started with this mandala art and then he made this trees and then
Mm-hmm.
मुझे लगा कि ये अच्छा नहीं बनेगा तो फिर मैंने बना दिया।
he made the grass and फिर इसने ये birds not to and फिर मम्मा रोटा कोट जब पूरा बन गया।
I didn't just dots. Sky is the limit. OMG, that's so cute. Uh, see, if I think that you have not used pencil in this, then it's really good. But if you had used pencil in it, it would have been.
He has done his, done it free hand with brush.
So it's cute. Let's take a selfie. I mean, a picture.
मजा आया आज मम्मी के साथ काम करने में, किचन में? हाँ मजा आया।
बहुत ज्यादा।
और आर्ट करने में मजा आया।
हाँ,
तो गाइस चलिए अब मैं इस vlog को <laughs>
सुबह से इतनी देर से आगे करी।
तो गाइस अब मैं इस vlog को यहीं पे एंड करती हूँ। मैं जा रही हूँ अब डिनर बनाने और मैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।
क्योंकि
क्या मुच्छी तो करी।
टंग लगा दी। क्योंकि पागलपंती भी ज़रूरी है।